जय हिंद। केंद्रीय विद्यालय की वैकेंसी आ गई है, जिसमें प्राइमरी टीचर की 6414 वैकेंसी आई हैं तथा टीजीटी, पीजीटी और नॉन टीचिंग कैटेगरी की भी वैकेंसी आई हैं। इसके फॉर्म 5 दिसंबर 2022 से अप्लाई होना स्टार्ट हो गए हैं। फॉर्म अप्लाई करने की लास्ट डेट है 26 दिसंबर 2022। इस वीडियो में फॉर्म ऑनलाइन तरीके से कैसे फिल करना है स्टेप बाय स्टेप देखेंगे। इसके लिए KVS की ऑफिशियल साइट पर जाना होगा और KVS के हेडक्वार्टर ऑफिस पूरे भारत में 25 स्थानों पर हैं और बारह सौ बावन स्कूल पूरे प्रदेश देश में हैं, जिसमें तीन स्कूल विदेश में भी हैं। सीबीटी सीबीटी बेस्ड इसका एग्ज़ाम होगा और एससी, एसटी और दिव्यांगजनों और एक्स सर्विसमैन को कोई छूट इसमें प्रदान की गई है, इनकी कोई भी फीस नहीं लगेगी। इस वीडियो में वही भी बताएँगे। सबसे पहले आपने KVS, KVS की ऑफिशियल वेबसाइट पर जाना है, जिसमें आप KVS डालकर किसी भी ब्राउज़र में डालेंगे KVS संगठन dot N I C dot in डालकर इस पर क्लिक करेंगे तो ये इसके ऑफिशियल होम पेज पर आ जाएँगे, जहां पर ये click here apply to direct recruitment in Kendriya Vidyalaya Sangathan, इस पर क्लिक कर देना है। तो इसमें सारे ऑप्शन खुल जाएंगे कि यदि आप प्रिंसिपल के लिए कर रहे हैं तो उस पर क्लिक करेंगे और पोस्ट ग्रेजुएट पीजीटी के लिए हैं तो उस पर क्लिक करेंगे। चार इसमें मॉड्यूल दिए गए हैं। तो इस वीडियो में प्राइमरी लेवल की पीआरटी के लिए अपन क्लिक करेंगे तो ये तीसरे नंबर पर क्लिक करना है और नॉन टीचिंग के लिए सबसे लास्ट वाला ऑप्शन दिया गया है, जिस पर भी आप फॉर्म अप्लाई करना चाह रहे हैं उस पर क्लिक कर देना है। जैसे ही इस पर क्लिक करेंगे तो आप उसी फॉर्म पे पहुंच जाएंगे। इसमें लाइब्रेरियन और अदर नॉन टीचिंग के लिए KVS सबसे नीचे है, इसके बाद है तो मैंने उस पर क्लिक कर दिया है। तो step online register candidate sign, ये इसमें आप पहले से यदि आपका एप्लीकेशन नंबर जनरेट हो गया है तो उस पर लॉगिन करने के लिए ये दाहिने तरफ का है, लेकिन हम इसमें अभी फॉर्म फिलअप कर रहे हैं तो बाएं साइड वाला न्यू रजिस्ट्रेशन पर क्लिक कर देना है। जैसे ही न्यू रजिस्ट्रेशन पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको इंस्ट्रक्शन मिलेंगे। इसके डाउनलोड भी कर सकते हैं आप इंफॉर्मेशन बुलेटिन पर क्लिक करने पर, तो ये सारे डाउनलोड पीडीएफ फॉर्म में हो जाएगी। तो trained graduate teacher and primary teacher का एक साथ फॉर्म भरा जाएगा, जिसकी फ़ीस पंद्रह सौ रुपये यहाँ पर बताई गई है। तो पंद्रह सौ रुपये यहाँ पर फीस लगेगी। ये आप इसमें इंस्ट्रक्शन दिए हुए हैं, उन इंस्ट्रक्शन को पढ़ सकते हैं। किस तरीके से फॉर्म भरना है सारी जानकारी यहाँ पर दी गई है। अब आपने क्या करना है, नीचे click here to proceed, click here to proceed पर क्लिक कर देना है। तो आपका candidate name, father's name, mother's name, date of birth, gender, identity type, identification number और होम एड्रेस, परमानेंट एड्रेस, ये डिटेल्स भरने के लिए यहाँ पर आएगी। तो यहाँ पर सारी डिटेल्स को आपने भर देना है। कैंडिडेट नेम्स और प्रेजेंट एड्रेस और परमानेंट एड्रेस, ये दो एड्रेस दिए गए हैं। यदि आपने प्रेजेंट एड्रेस भर दिया है और परमानेंट एड्रेस आपका प्रेजेंट के जैसा ही है तो आप इस चेक बॉक्स पर क्लिक करेंगे तो दोनों सेम हो जाएंगे। आपको दोनों में एड्रेस नहीं भरना है। पर्सनल डिटेल्स में सारी जानकारी मैंने भर दी है और इन आइडेंटिटी टाइप में आप जो भी सिलेक्ट करेंगे उसका नंबर यहाँ पर डालना होगा। मैंने ड्राइविंग लाइसेंस सिलेक्ट किया है तो ड्राइविंग लाइसेंस का नंबर यहाँ डाल देना है। यह सिर्फ फिगर फिगर में लेगा, वन टू थ्री नंबर्स में लेगा, ये लेटर्स में नहीं लेगा। तो आपने जो नंबर्स हैं उनको ही यहाँ फिल कर देना है। इसके बाद एड्रेस आपका पिन कोड, ईमेल एड्रेस और कंफर्म ईमेल एड्रेस दो बार डालना है। इसके बाद आना फ़ोन नंबर और सेम एज प्रेजेंट एड्रेस पर इस चेक बॉक्स पर क्लिक करेंगे तो आपको इसमें फिल करने की आवश्यकता नहीं है। यदि आपका परमानेंट एड्रेस और प्रेजेंट एड्रेस अलग-अलग है तो यहाँ पर भर देना है। चूज पासवर्ड में आपने एक अपना पासवर्ड क्रिएट करना है जिससे आप आगे चलकर भी लॉगिन होंगे। इस पासवर्ड में आठ से लेके तेरह करेक्टर हो सकते हैं, जिसमें एटलीस्ट एक अपर और एक केस लोअर केस अल्फ़ाबेट होना चाहिए। पासवर्ड एड पासवर्ड में आप स्पेशल करेक्टर को भी डालना है। ये डाल के मैंने बना लिया है। और सिक्योरिटी ऑप्शन जो भी आप देना चाहें अपने हिसाब से उसको बना लें कि यदि आप पासवर्ड भूल जाते हैं तो सिक्योरिटी क्वेश्चन डाल के एक्सेस कर पाएंगे। तो मैंने यहाँ पर what is your neighbour pet name यहाँ पर डाल दिया है। अब जो कैप्चा दिया हुआ है इंटर सिक्योरिटी पिन केस सेंसिटिव, इसमें कैप्चा डाल के सबमिट करना है। तो कैप्चा है six L one five M O, ये डालकर सबमिट कर देना है। जैसे ही आप सबमिट करेंगे तो अगले पेज पर ये लेके जाएगा। ध्यान रखें, जब आप चूज पासवर्ड बनाएं तो इसमें डालने के बाद आप कहीं उसको नोट कर लें, जिससे आप भूलें नहीं और बाद में एक्सेस एडमिट कार्ड या एक्सेस करने के लिए आपको वो आवश्यक पड़ेगी, तभी आप उसमें लॉगिन हो पाएंगे। तो जैसे ही सबमिट कर देते हैं कैप्चा डालने के बाद, तो यह बताएगा कि आप सबमिट करने से पहले एक बार इंश्योर हो जाएं कि आपके द्वारा भरा हुआ डाटा सही है। तो इसको क्लोज कर देंगे रिव्यू पेज को। क्लोज करने के बाद सारी भरी हुई जानकारी आपकी ऊपर दिखाई देगी, उसको एक बार चेक कर लेना है, मिलान करने कर लेना है। कोई स्पेलिंग मिस्टेक हुआ हो या कोई जानकारी आपकी गड़बड़ हो तो वो एडिट नीचे रेड बटन दिया हुआ है, उससे एडिट कर सकते हैं। इसके बाद ये पर्टिकुलर चेकलिस्ट दी गई है, उस पर सभी पर टिक करना है। ये डिटेल्स आपकी आ गई है पर्सनल डिटेल्स में। अब इसमें जो particular checklist to be verified है, my name, father's name, mother's name, date of birth, gender, address, mobile number, email ID, इन सारे चेक बॉक्स पर एक एक करके क्लिक करना है। यदि किसी एक चेक बॉक्स पर भी क्लिक नहीं करेंगे तो वह submit and send O T option open नहीं होगा। इन सब पर क्लिक करने के बाद ये I agree, I agree के चेक बॉक्स पर टिक करेंगे तो submit and send O T option open हो जाएगा। तो इस पर क्लिक कर देंगे तो ये खुल जाएगा। यदि एडिट करना चाहते हैं तो रेड वाले एडिट रजिस्ट्रेशन फॉर्म पर क्लिक करेंगे तो आप जानकारी को फिर से एडिट कर पाएंगे। तो do you wish submit registration form and get O T P, yes कर देंगे। तो आपने जो ऊपर मोबाइल नंबर भरा हुआ था उस मोबाइल नंबर पर ओ टी पी आएगा। उस ओ टी पी को यहाँ पर फिल करके सबमिट रजिस्ट्रेशन फॉर्म कर देना है।
सिक्स फिगर का ओटीपी आपके दिए हुए मोबाइल नंबर पर आएगा। जैसे इस पर करके देंगे तो ये देखिए registration form complete green colour का हो गया है। इसके बाद इसमें और एप्लीकेशन फॉर्म, फीस पेमेंट, ये भी जानकारी आएगी। ये इनकम्प्लीट है, जो जो डिटेल्स आपकी भरती जाएगी वहाँ यहाँ पर दाहिने साइड में कंप्लीटेड लिख के आता जाता है। तो पर्सनल डिटेल्स के लिए ये ऑप्शन खुलेगा। इसके नीचे आपने पर्सनल डिटेल्स, पर्सनल डिटेल्स पर क्लिक करेंगे तो वह पर्सनल डिटेल्स फिर करने के लिए ऑप्शन खुल जाएंगे। पर्सनल डिटेल्स में आपका जो पहले भरा हुआ candidate name, date of birth, gender, ये ऑलरेडी भर के आ जाएगा। अब आपने यहाँ से नेशनलिटी से स्टार्ट करना है। नेशनलिटी अपनी भर देंगे। राष्ट्रीयता क्या है तो मैं यहाँ इंडियन भर देता हूँ। इसके बाद आप जम्मू एंड कश्मीर में 1980 से लेके 89 में जो जम्मू कश्मीर में दंगे हुए थे उससे संबंधित है तो नो कर देंगे यहाँ पर। यदि आप जम्मू कश्मीर से उससे हैं, पीड़ित हैं तो आप एस करेंगे। कैटेगरी अनरिजर्व हैं तो अनरिजर्व कर दिया है। यदि आप विकलांग की श्रेणी में, दिव्यांग की श्रेणी में आते हैं तो आर you different abled हैं तो वो वहाँ पे भर देना है। एक्स सर्विसमैन है तो एक्स सर्विसमैन की डिटेल में डेट ऑफ ज्वाइनिंग सर्विस और date of retirement from service ये डिटेल्स भरनी होगी तो duration of service automatic calculate होके आ जाएगी। मैरिड स्टेटस में यदि आप मैरिड हैं या अनमैरिड हैं तो जो भी डिटेल्स है वो यहाँ भर देना है। और सिक्योरिटी में ये कैप्चा दोबारा से यहाँ कैप्चा मांगेगा तो S X seven four eight zero captcha fill कर देता हूँ। और save and next, save and next पर क्लिक करेंगे तो are you sure want to submit to section, yes yes कर देंगे। तो अब apply for exam centre details की तरफ आपको ले जाएगा। तो जिसमें पोस्ट अप्लाई, पोस्ट अप्लाई जो जिसके लिए आप करना चाहते हैं, जो सब्जेक्ट है आपका, टीजीटी के लिए जो सब्जेक्ट मांगे गए हैं मैथ और जो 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 सब्जेक्ट हैं उसमें यदि भर रहे हैं तो वो सिलेक्ट करना है। यदि मैं ये पीआरटी के लिए भर रहा हूँ तो प्राइमरी टीचर, प्राइमरी टीचर पर क्लिक कर दूंगा। एग्जाम सेंटर के लिए आपने तीन चॉइस को देना है और तीनों चॉइस अलग-अलग सिटीज की होनी चाहिए।
टोटल यहाँ पर बहुत सारी सिटीज़ दी गई हैं, आप देख लें। आपके जो नज़दीक पड़ता है, जिस भी सिटीज़ में आप लेना चाहते हैं उसको यहाँ पर प्रदेश, पहले स्टेट और उसके बाद उस स्टेट से संबंधित सिटी, जिन जिन सिटियों में सेंटर हैं उन उनके यहाँ पर आ जाएंगे। मैं मध्य प्रदेश में से चुन रहा हूँ तो मध्य प्रदेश के यहाँ आ जाएंगे। इस प्रकार से आप तीनों को चुन लेंगे, वो भी अलग-अलग चुनना है, तभी आप अगले ऑप्शन में पहुँच पाएंगे। अब क्वालिफिकेशन डिटेल्स में आपने क्वालिफिकेशन डिटेल्स भर देना है। पासिंग, इसमें अपीयरिंग अलाउ नहीं है, आपने पास होना चाहिए। सीटेट भी क्लियर होना चाहिए, क्योंकि इस बार इन्होंने ऐसा नियम कर दिया है कि सीटेट का रोल नंबर इसमें मांगा गया है, वही अप्लाई कर पाएंगे। तो CTET are you employee of K V S के लिए यहाँ सेलेक्ट करेंगे। यदि जो एम्प्लॉय पहले से KVS में काम कर रहे हैं, अब वो टीचिंग लाइन के लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो वो यहाँ यस करेंगे, हम नहीं हैं तो नो कर दिया है। CTET paper details, are you CTET qualify, yes कर देना है। यदि आप नो करेंगे तो आप आगे नहीं पहुंच पाएंगे, यस करना ही होगा। सीटेट क्वालिफिकेशन ईयर, जिस ईयर में आपका सीटेट क्लियर हुआ है वो ईयर चुन लेना है। और आपने CTET roll number, CTET roll number fill करना होगा। यदि आप प्राइमरी लेवल का पेपर वन या टीजीटी के लिए पेपर टू निकाला हुआ है तो यहाँ पर डाल देना है। सीटेट का जैसे ही आप रोल नंबर डालेंगे तो सीटेट पेपर ये ऑटोमेटिक रोल नंबर के हिसाब से ले लेगा कि ये roll number CTET paper one और पेपर टू के अलग-अलग हैं, तो ऑटोमेटिक ये पेपर वन आ जाएगा। यदि आप पेपर टू का डालेंगे तो paper two CTET paper में आ जाएगा। अब कैप्चा, यहाँ पर इंटर सिक्योरिटी पिन में कैप्चा फिल कर देंगे zero six E J two five. Captcha डालने के बाद सेव एंड नेक्स्ट पर क्लिक कर देना है। सीटेट आपका क्लियर होना चाहिए, इसमें ये कर दिया है। अब आप अगर वैसे भी पेपर देना चाहते तो दे नहीं पाएंगे, जो अपना अपने आप को टेस्ट करना चाहते थे और पेपर देना चाहते थे तो वो नहीं हो पाएगा। इसके बाद आ जाएगा डॉक्यूमेंट अपलोड। डॉक्यूमेंट अपलोड में आपको फोटोग्राफ्स और सिग्नेचर दोनों को फिल करना है, जिनकी मैक्सिमम मिनिमम साइज़ टेन के बी का होना चाहिए। तो फ़ोटो को आप चूज फाइल करके कर देंगे और अपलोड पर क्लिक करेंगे तो ये अपलोड हो जाता है। मैक्सिमम इसकी फ़ोटो की साइज़ 200 के बी और सिग्नेचर की मिनिमम 4 के बी और मैक्सिमम 30 के बी होती है, के बीच में होना चाहिए। अब इंटर सिक्योरिटी कोड में डाल के सेव एंड नेक्स्ट पर क्लिक कर दूंगा और इसको यस कर देना है। जैसे ही आप इस पर यस करेंगे तो डॉक्यूमेंट अपलोड यदि आपके केबी के अंतर्गत आ रहे हैं तो वो अपलोड हो जाएंगे। अब इसके बाद आ जाएगा फाइनल सबमिट। फाइनल सबमिट एक बार इसको आप दोबारा से चेक कर सकते हैं। पर्सनल डिटेल जो अभी तक रिव्यू पेज है, ये रिव्यू पेज में जो जो डिटेल्स आपने भरी हुई है वो सारी डिटेल्स यहाँ पर दिखाई देंगी। तो फाइनल सबमिट कहने करने से पहले एक बार ज़रूर सारी डिटेल्स को यहाँ चेक कर लें कि आपके द्वारा भरी हुई जानकारी पूर्णतः सही है, क्योंकि फाइनल सबमिट होने के बाद इसमें एडिट नहीं कर पाएंगे। तो सारी डिटेल्स, आपकी फ़ोटो, सिग्नेचर, सारी डिटेल्स अभी तक जितनी भी जानकारी भरी हुई है वो यहाँ दिखाई देगी। अब particular checklist to be verify के लिए ये सारे चेक बॉक्स पर क्लिक करना है। यदि एक चेक बॉक्स भी आप क्लिक नहीं करते हैं तो फाइनल सबमिट का ऑप्शन ओपन नहीं होगा। तो सारे चेक बॉक्स पर क्लिक कर देना है जो जो आपने डिटेल्स अभी तक भर के आए हैं। Examination centre, education details, KVS paper and C test details. ये देखिए अगर एक भी छोड़ा है तो ये यहाँ पर चेक लिस्ट को करने के लिए बोलता है। तो मैंने सारी चेक लिस्ट पर क्लिक कर दिया है और I agree के चेक बॉक्स पर भी क्लिक कर देना है। तो फाइनल सबमिशन ऑफ एप्लीकेशन का ओपन हो जाएगा। यहाँ से यस कर देंगे तो है आपको ईमेल वेरिफिकेशन के लिए लेके जाएगा। आपका ईमेल वेरिफिकेशन आपके ईमेल पर एक ओटीपी आएगा, उसको डालना है। उसको जैसे यहाँ पर डालेंगे तो आपका ईमेल भी वेरीफाई हो जाएगा। अब ये लास्ट बचा हुआ है फीस पेमेंट। आपके दो यहाँ कंप्लीटेड हो गए हैं, ग्रीन कलर से आ गए हैं। फीस पेमेंट, फीस पेमेंट यदि जिनके एससी, एसटी और एक्स सर्विसमैन उनके आएंगे तो फीस डिटेल्स का ओपन होगा ही नहीं, आपको सीधा लास्ट में लेके चला जाएगा वेरीफाई और रजिस्ट्रेशन ईमेल आईडी के लिए, और आपका फीस वाला ऑप्शन ओपन नहीं होगा। जनरल, ओबीसी और जिनको फीस फिलअप करना है पंद्रह सौ रुपये, उनको फीस का ऑप्शन ओपन हो जाएगा। तो सबसे पहले मैं यहाँ पर अपना ईमेल आईडी को, मेरे में ओटीपी आ गया है तो उसको वेरीफाई कर लेता हूँ। अब click here to home, click here to home इस ऑप्शन पर कर देंगे, वेरीफाई सक्सेसफुली लिख के आ गया है। अब फीस पेमेंट के लिए इनकम्प्लीटेड लिख के आ रहा है, क्यों? तो इसके लिए जैसे ही इस पर आप क्लिक करेंगे तो ऑनलाइन तरीके से ऑनलाइन पेमेंट चेक बॉक्स आएगा, उस पर क्लिक करके proceed for payment, proceed for payment पर क्लिक करेंगे तो are you sure check box पर क्लिक कर देंगे तो आपका users details customer ID generate होके आ जाएगी और एप्लीकेशन नंबर भी आ जाएगा। और ये एग्जामिनेशन फीस कलेक्शन के चेक बॉक्स पर क्लिक करके H D F C bank payment gateway debit card पर क्लिक कर देना है। तो आपका बिलिंग इंफॉर्मेशन पंद्रह सौ रुपये और ऑर्डर नंबर यहाँ देखने लगेगा। पे विथ किसके माध्यम से आप करना चाहते हैं, debit card, credit card, net banking और अदर बैंक। तो मैं डेबिट कार्ड पर क्लिक कर देता हूँ, जिसमें कार्ड का नंबर और इसकी एक्सपायरी डेट और C V V, C V V number और नेम ऑफ कार्ड होल्डर का नाम डाल के फिल कर देना है। तो ये आपकी फीस सबमिट हो जाएगी। इसके बाद फाइनल सबमिट आएगा। फाइनल सबमिट इनकम्प्लीटेड लिख के आ रहा है तो उस पर जैसे ही क्लिक करेंगे तो फाइनल सबमिट के ऑप्शन पर पहुंच जाएंगे। फाइनल सबमिट के ऑप्शन पर जाएंगे तो सारी डिटेल्स एक बार फिर से देखना है, सारी डिटेल्स दिख जाएगी, उसको चेक कर लेना है। इसके बाद फाइनल सबमिट करना है। Particular checklist to be verify पर फिर से सभी चेक बॉक्स पर क्लिक करना है। My name, date of birth, person with disability, P W D, education details, father's name, gender, इन सब पर चेक बॉक्स पर क्लिक करके I agree पर क्लिक करके फाइनल सबमिट पर क्लिक कर देना है। तो ये आपका व्यू पेमेंट डिटेल्स और फाइनल सबमिट हो जाएगा। डाउनलोड कंफर्मेशन पेज आ गया है। डाउनलोड कंफर्मेशन पेज पर क्लिक कर देंगे तो ये ऊपर डाउनलोड कंफर्मेशन पेज करें पर जैसे ही क्लिक करेंगे तो ये पीडीएफ फॉर्म में डाउनलोड सक्सेस हो जाएगा, जिसे आपने सेव करके रखना है। इस तरीके से ये सारा प्रोसेस स्टेप बाय स्टेप किस प्रकार से फॉर्म भरना है ये आपको बताया। यदि वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो लाइक करें, शेयर करें और अपने दोस्तों को बताएं। इस तरीके से आप पूरा kvs का फॉर्म को भर सकते हैं।
और इसका प्रिंट आउट भी निकाल के आप अपने पास रख सकते हैं। इस तरीके से पूरा फॉर्म केंद्रीय विद्यालय संगठन का प्राइम इसी सेम प्रोसेस टीजीटी, पीजीटी और नॉन टीचिंग कैटेगरी के लिए भी सेम प्रोसेस है। इसी सेम प्रोसेस से सारे फॉर्म को भरा जा सकता है। Thank you for watching, have a nice day.